नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। Welcome back to my YouTube channel Arup Kumar Giri. तो देखिए दोस्तों, जितने भी रेलवे के अभ्यर्थी हैं यहाँ पर आप सभी के लिए एक बहुत ही अच्छी अपडेट यहाँ पर निकल कर आ रही है। ऑफिशियल वेबसाइट में रेलवे की तरफ से जारी की गई है। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं कि कौन से एग्जाम के रिगार्डिंग ऑफिशियल अपडेट आई है। इसके अलावा हम लोग आज के इस वीडियो में ये भी जानेंगे कि काफ़ी कैंडिडेट्स का यहाँ पर क्वेरी आ रहा है कि सर क्या इस बार 2021 में rrc group d का एग्जाम कंडक्ट होगा या नहीं होगा, या फिर कितने चांसेस है, या फिर क्या 2022 में एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा ग्रुप डी का। इन सभी चीज़ों को हम लोग अच्छे से समझेंगे इस वीडियो में, इसलिए वीडियो को कहीं भी स्किप मत कीजिएगा, कंप्लीट देखिएगा। और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फटाफट जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले देख लेते हैं क्या ऑफिशियल अपडेट आप सभी कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर जारी की गई है। तो देखिए दोस्तों, आप लोग यहाँ देख सकते हो हम लोग आ चुके हैं आरआरबी रांची के ऑफिशियल वेबसाइट में। आप लोग देख सकते हो रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड रांची। नीचे स्क्रॉल डाउन करते ही आप लोगों को ये ऑफिशियल अपडेट दिख जाएगी। यहाँ पर सबसे पहले ही आप देख सकते हो दो ऑफिशियल अपडेट यहाँ पर एक साथ आई हुई है। सबसे पहला है आपका log in to view city slip for second stage stenography translation test against C E N three slash two thousand nineteen. इसके अलावा ये आपका ऑफिशियल लिंक है और इसके अलावा ये इंपॉर्टेंट नोटिस यहाँ पर आप लोगों के एग्जाम के लिए यहाँ पर जारी किया गया है। सबसे पहले हम लोग इंपॉर्टेंट नोटिस यहाँ पर देख लेते हैं कि क्या यहाँ पर लिखा हुआ है। तो देखिए दोस्तों, हम लोग आ चुके हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जो जारी किया गया ऑफिशियल वेबसाइट में आप लोग देख सकते हो ministry of railway railway recruitment board आपका यहाँ पर C E N three slash two thousand nineteen ministerial and isolated categories post के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया। अब यहाँ पर लिखा हुआ है important notice for candidates shortlisted for stenography skill test and translation test. नीचे आप लोग स्क्रॉल डाउन करोगे यहाँ पे मिल जाएगा आप लोग को एक number stenography skill test and translation test will be held from twenty seventh of October two thousand twenty one onwards. तो ये जो आपका है स्टेनोग्राफी टेस्ट और जो ट्रांसलेशन टेस्ट है ये आपका 27 अक्टूबर से जो है आपका शुरुआत करवा दिया जाएगा, कंडक्ट करवाना यहाँ पर रेलवे की तरफ से। इसके अलावा stenography skill test for category number one and two and translation test for category number three is mandatory for all the shortlisted candidates including P W B D candidates. तो जितने भी कैंडिडेट्स हैं सबके लिए, जितने भी शॉर्टलाइज्ड कैंडिडेट्स हैं सभी के लिए मैंडेटरी है आप लोग को ये एग्जाम देना। इसके अलावा compensatory time only be allowed to eligible P W B D candidates as under. ठीक है, जो टाइम एक्स्ट्रा दिया जाता है वो सिर्फ P W B D candidates को यहाँ पर प्रोवाइड करवाया जाएगा। अब नीचे आप लोग देख सकते हो यहाँ पर type of test, category, time duration और time duration for P W B D candidates. यहाँ पर आपका सबसे पहला है transcription time for stenography skill test, जहाँ पर आपका दो तरह का स्टेनोग्राफी है। सबसे पहला जूनियर स्टेनोग्राफर इंग्लिश के लिए और जूनियर स्टेनोग्राफर हिंदी के लिए, जहाँ पे आपका टाइम ड्यूरेशन गिवन है 50 मिनट और 65 मिनट रेस्पेक्टिवली। और इसके अलावा P W B D candidates के लिए कितने मिलेंगे वो भी गिवन है। इसके अलावा बात करते हैं नेक्स्ट है आपका ट्रांसलेशन टेस्ट के लिए भी यहाँ पर गिवन है, आप लोग यहाँ पर से देख सकते हो। ठीक है, और नीचे कुछ इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट दिया हुआ है जो आपके एग्जाम के रिगार्डिंग है, बट जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट नोटिस था दोस्तों यही है कि आपका 27 तारीख से जो है आपका ये exam C E N three slash two thousand nineteen ministerial isolated category के फेज टू जो है शुरू हो जाएगा। और इसमें जो है आपका डेट वाइज जो है आपका कंप्लीटली यहाँ पर गिवन है। 27 तारीख से आपकी एग्जाम शुरू हो जाएगी। आप लोग एडमिट कार्ड भी डाउनलोड कर लोगे ऑफिशियल वेबसाइट से और सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर time duration, category, type of test दिया हुआ है। और इसके नीचे क्या क्या मेजर इंपॉर्टेंट थिंग्स है वो सब आप लोग यहाँ से चेक कर लेना। उम्मीद है ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। ठीक है, और इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट रहेगी आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना।
तो देखिए दोस्तों, वो थी official information about C E N three slash two thousand nineteen. अब काफ़ी कैंडिडेट्स का यहाँ पर क्वेश्चन आ रहा है R R C group D examination के रिगार्डिंग कि क्या इस साल 2021 में आरआरसी ग्रुप डी के होने के कोई चांसेस है भी या फिर सीधा 2022 की ओर हमें देखना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों, जो संभावना यही देखी जा रही है, ये बताई जा सकती है कि आपका जो एग्जाम है यहाँ पर आरआरसी ग्रुप डी का, वो अब जो है बिल्कुल यहाँ पर 2022 से पहले जो आपका एग्जाम यहाँ पर कंडक्ट नहीं करवाया जाएगा, क्योंकि आप लोग ये चीज़ मानकर चलो कि अभी जो है जो हमारा एग्जाम है वो आप लोग को मेनली पता है टीसीएस के द्वारा ही कंडक्ट करवाया जाएगा। और टीसीएस का जो अभी यहाँ पर जो है बुकिंग है वो बिल्कुल यहाँ पर बुक चल रहा है, ठीक है, फुल चल रहा है और टीसीएस के पास बिल्कुल भी खाली स्लॉट नहीं है कि वो हमारा जो है आरआरसी ग्रुप डी का एग्जाम यहाँ पर कंडक्ट करवा सके। अभी आप लोगों को पता है अभी एसएससी एमटीएस का एग्जाम चल रहा है, बीच में आप लोग का स्टेनोग्राफी का स्किल टेस्ट वगैरह भी कंडक्ट करवाया जाएगा एसएससी की तरफ से। इसके अलावा जो सबसे मेन एग्जाम है आप लोग देख सकते हो एसएससी जीडी कांस्टेबल का एग्जाम भी है। इसके अलावा स्टेनोग्राफर का फर्स्ट पेपर पेपर वन भी कंडक्ट करवाया जाएगा टीसीएस की तरफ से, जिस जो आपका दिसंबर मिड तक तो है बिल्कुल यहाँ पर टीसीएस फुल तरह से पैक हो चुका है, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं कि हमारा ग्रुप डी कब स्टार्ट हो सकता है। तो देखिए ग्रुप डी की जो उम्मीदें लगाई जा रही है यहाँ पर हम लोग लगा सकते हैं मिड ऑफ द जनवरी से आपकी ग्रुप डी की एग्जाम यहाँ पर शुरू करवा दी जाएगी, क्योंकि हम लोग होप कर सकते हैं दिसंबर के लास्ट तक जो है आपकी ग्रुप डी की एग्जामिनेशन डेट के रिगार्डिंग यहाँ पर जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया जाएगा रेलवे की तरफ से, और जो मैंडेटरी आपके एग्जाम्स है वो आपके जनवरी मिड से जो है स्टार्ट करवा दी जा सकती है, क्योंकि उस समय जो है टीसीएस के पास काफ़ी खाली स्लॉट रहेगा, उपलब्ध रहेगा एग्जाम को कंडक्ट करवाने के लिए, ठीक है। तो ये थे उम्मीद, ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। काफ़ी कैंडिडेट्स का एक क्वेरी आ रहा था ग्रुप डी के रिगार्डिंग, आप लोगों को पता है काफ़ी ट्रेंड में चला ग्रुप डी, जिसके रिगार्डिंग अभी तक जो है कोई भी ऑफिशियल अपडेट यहाँ पर रेलवे की तरफ से जारी नहीं किया गया है। बट मेरी संभावनाओं के अनुसार मुझे जो लगता है वो मैंने आप लोग को इन्फॉर्म कर दिया। उम्मीद है ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। फिर भी इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट रहेगा आप लोग नीचे मन में नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, मैं आप लोग रिप्लाई जरूर करूँगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram Group का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर Telegram Group भी ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए फिर मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।